लेकिन इन सबसे इतर राजस्थान में राजनीतिक घटनाक्रम पल पल बदल रहा है। जयपुर में आज congress विधायक दल की बैठक होगी, लेकिन उससे पहले मंत्री शांति धारीवाल के आवास के बाहर और अंदर हलचल तेज है। विधायक जा रहे हैं, मिल रहे हैं, बाहर आ रहे हैं, शायद कोई संदेश कन्वे किया जा रहा है। शाम 7 बजे मुख्यमंत्री आवास पर अहम बैठक होगी, लेकिन उससे पहले जहां बैठक चल रही है वहां की भी पूरी जानकारी हम आपको दे रहे हैं। इसके अलावा वर्तमान स्थिति में राजस्थान के क्या सियासी समीकरण बन रहे हैं, यह भी हम आपको बता रहे हैं। इसके अलावा malikarjun kharge और ajay maken जयपुर आए हैं, क्या जेब में लिफाफा लेकर आए हैं या जेब से लिफाफा लेकर जाएंगे, यह भी सवाल है। इन सब के बीच में sonia gandhi ने खड़गे और माकन को यकीनन एक बड़ी नियुक्ति दी है, जिम्मेदारी दी है प्रवेशक के तौर पर, क्योंकि वर्तमान स्थिति में राजस्थान के घटनाक्रम को बेहद पेचीदगी के साथ संभालना है और ये अपने आप में महत्वपूर्ण है, क्योंकि राजस्थान वर्तमान स्थिति में congress का एक ऐसा गढ़ है जहां congress खुलकर कह सकती है कि हां, यहां congress है। अगर वहां बगावत के बीज एक बार फिर फूटते हैं तो यह congress के लिए अच्छा नहीं होगा, संदेश सही नहीं जाएगा। ऐसे में congress संगठन महासचिव केसी वेणुगोपाल ने बाकायदा ट्वीट किया और ट्वीट करके जानकारी दी कि congress समर्थित सभी निर्दलीय विधायक उनके साथ हैं। बैठक में मौजूद बसपा छोड़कर congress में शामिल हुए 6 विधायक भी मौजूद रहेंगे। जाहिर है वो बसपा के नहीं congress के विधायक हैं और congress की बैठक है तो उनको आना पड़ेगा। कल देर शाम ajay maken ने sonia gandhi से भी मुलाकात की थी और sonia gandhi ने राजस्थान को लेकर माकन को निर्देश दिए हैं। निर्देश क्या दिए हैं ये हमारी सहयोगी और दिल्ली न्यूज एडिटर अदिति नागर बता चुकी हैं कि उनको एक ऐसा संदेश दिया गया है जिस संदेश की वजह से आज धारीवाल के आवास पर शायद विधायकों की बैठक चल रही है। इस बीच सवाल बहुत हैं। नंबर 2 की भूमिका से नंबर 1 की भूमिका में क्या शांति धारीवाल है या फिर संदेश वाहक की भूमिका में शांति धारीवाल है? हालांकि इसमें कुछ गलत नहीं है, क्योंकि अगर एक नया मुखिया चुना जाना है तो जो भी परिवार के सदस्य हैं उनके बीच में बातचीत होनी चाहिए। बातचीत इस बात को लेकर भी होनी चाहिए कि जो मुखिया बन रहा है क्या वो सभी को उस तरीके से रख पाएगा जैसे कि वर्तमान मुखिया रख रहे हैं, या वो अपने आप को असहज महसूस करेंगे। और अगर असहज महसूस करेंगे तो क्या शाम को 7 बजे की बैठक में ये दर्शाया जाएगा कि देखिए साहब, इस नाम को नहीं, इनमें से किसी नाम को आप खड़ा कर दीजिए, हम साथ हैं। क्या ये होगा? क्या ये विकल्प दिया जाएगा?
अरे हम तो यहाँ पर सारे एमएलए को मिलने के लिए कहा गया है, हम सभी एमएलए से मिलेंगे, उनकी क्या राय होगी वो बाद में बताएंगे। अरे भाई, एमएलए से मिलने के बाद ही मालूम होगा, अब उससे पहले मैं कुछ नहीं कह सकता।
malikarjun kharge जी और मैं, हम दोनों के दोनों आज शाम को 7 बजे मुख्यमंत्री निवास पर जो congress विधायक दल की बैठक है उसको लेने के लिए हम लोग यहाँ पर आए हैं और आप सब लोगों को विधायक दल की बैठक के बाद में हम लोग बता देंगे क्या क्या कार्रवाई हुई है। अभी मैं कुछ भी नहीं बता सकता, आप कुछ भी पूछ लीजिए, कुछ भी नहीं बता सकता। मैं केवल इतना मैं कहना चाहूँगा कि आज शाम को 7 बजे विधायक दल की बैठक है और malikarjun kharge जी और मुझे congress अध्यक्षा ने ऑब्जर्वर बनाया है और हम इस विधायक दल के अंदर हिस्सा लेंगे।
मुख्यमंत्री रहे और अध्यक्ष बने, मैं पहले भी ये बात स्पष्ट कर चुका हूँ। मेरा बस चले तो 40 साल लगातार मैं पदों पर रहा हूँ, ज़्यादा हो गया। अब मैं बिना पद भी, चाहे वो rahul gandhi की यात्रा हो, चाहे जो देश के हालात हैं, जो मेरा संदेश है प्रेम का, भाईचारे का, मोहब्बत का, विश्वास का, सद्भावना का, वो माहौल बना रहे। युवा वर्ग और छात्र वर्ग है, उनके लिए विशेष ऐसी स्थिति बने जिससे कि नई पीढ़ी अच्छे संस्कार लेकर के बड़ी हो, जिसमें प्रेम और भाईचारे मोहब्बत सब आ जाती है। भाई।
2008 में जो विधायक था, राजस्थान पूरे में सबसे ज़्यादा कहीं आए होंगे तो मैं समझता हूँ वो जैसलमेर जिला था और उसमें सबसे ज़्यादा उन्होंने विजिट की थी। और जैसलमेर से उनका जो लगाव है वो आज का लगाव नहीं है, इनका जो पारिवारिक संबंध है। और जब जोधपुर में सांसद होते थे उससे पहले भी जैसलमेर से लगभग वो तनोट माता के मंदिर में तो जब गाड़ियाँ नहीं होती थी तब वो वहाँ से चला के आते थे। वो खुद बताते थे कि हम एक जो ट्रोला बस लेकर के हम तनोट माता के पूरा जोधपुर के लोग आते दर्शन करने आते। तो इनकी तनोट माता से बहुत बड़ी आस्था है। और जब भी कोई ऐसी नई शुरुआत करते हैं या जब भी चुनाव की शुरुआत हो या कभी बजट पेश करने की हो, एक बार बजट का टाइम था तो बजट भी 3-2 दिन यहाँ रुके बजट यहाँ तैयार किया था। तो ये चमत्कारी मंदिर है तनोट माता का और गहलोत साहब की बहुत बड़ी यहाँ पर आस्था है। और मैं समझता हूँ कि राष्ट्रीय अध्यक्ष बन रहे हैं, ये राष्ट्रीय अध्यक्ष अपने आप में बहुत बड़ी चीज़ है और गहलोत साहब बड़े भाग्यशाली हैं। आज राजस्थान के 3 बार मुख्यमंत्री रहना, केंद्र में मंत्री और तमाम पदों पर रहना, जनरल सेक्रेटरी रहना AICC में, और उसके बाद में आज राष्ट्रीय अध्यक्ष बनने जा रहे हैं। तो हम तो जैसलमेर जिले और मारवाड़ के खास लोग सभी इस बात में खुश हैं कि ashok gehlot साहब जैसे जो सभी लोगों को आज पूरे देश में इतने प्रदेश है, इतनी भाषाओं वाले लोग हैं, आज कहीं भी जाते हैं तो ashok gehlot साहब के प्रति हर आदमी का रहता है। तो विशेष तौर से आज तनोट माता के दर्शन, नवरात्रा शुरू होने वाला है 1:30 बजे से, और उसी टाइम से आज शुरुआत तनोट माता से कर रहे हैं। तो हम तो अग्रिम बधाई देते हैं कि राजस्थान के मुखिया है तो मुखिया भी बने रहे और देश को भी।
मुख्यमंत्री ashok gehlot को लेकर वाकई में बहुत से विधायक ऐसे हैं जिनकी सीधी निष्ठा मुख्यमंत्री गहलोत में है और वो खुलकर बयान कहते हैं कि वो मुख्यमंत्री गहलोत के साथ हैं। लेकिन इन सबसे इतर वो भी विधायक हैं जो खुलकर कहते हैं कि वो sachin pilot के साथ हैं। मेरी सहयोगी दिल्ली न्यूज एडिटर अदिति नागर लगातार बनी हुई है। अदिति, एक तरफ शांति धारीवाल जिनके आवास पर बड़े बड़े नेता पहुंच रहे हैं, मंत्री पहुंच रहे हैं, बात कर रहे हैं, मैसेज ले रहे हैं, निकल रहे हैं, और दूसरी तरफ sachin pilot हैं। अब उनके आवास पर मुकेश भाकर है, रामनिवास गावड़िया हैं, इसके अलावा वेद प्रकाश सोलंकी है। अच्छा, इन नामों को लेकर मैं इसलिए ज्यादा नहीं चौंक रहा हूं क्योंकि ये शुरू से ही है, मानेसर से लेकर आवास तक वो साथ ही रहते हैं। लेकिन कुछ नए नाम जुड़े तो फिर एक मैसेज क्लियर हो, और अगर वो जो नाम है अगर वो धारीवाल जी के बंगले से ही निकलते रहेंगे तो फिर इन बंगलों के बीच के जो पॉलिटिक्स है वो बहुत कुछ बताएगी।
विजेंद्र, तीन डेवलपमेंट, तीन चीजें चल रही हैं। एक, शांति धारीवाल के यहाँ आवाजाही पिछले 2-2.5 घंटे से वापस जुटना शुरू होंगे 5 बजे से। दूसरा, पायलट साहब पहुंचे हैं तो उनके तमाम विधायक जाहिर तौर पे वहां पर पहुंचे हैं। तीसरी, आज एक बैठक कह सकते हैं या कोइंसिडेंस ये हुआ कि rahul gandhi ने 24 तारीख को ब्रेक लिया था, एक ब्रेक उनका एक दिन का था भारत जोड़ो का। आज वहां पर हरीश चौधरी राजस्थान के एमएलए हैं, दीपेंद्र हुड्डा युवा चेहरा हरियाणा के, इसके अलावा भूपेंद्र हुड्डा sonia gandhi से अलग मिले वो अलग मुद्दा है, लेकिन दीपेंद्र हुड्डा, तीसरा केसी वेणुगोपाल, ये तीनों लोग ने साथ में लंच किया और rahul gandhi के साथ पदयात्रा भी करी।
जी।
पदयात्रा में जब ब्रेक लिया गया तो वापस से मैं रिपीट करूंगी, दीपेंद्र हुड्डा, हरीश चौधरी, केसी वेणुगोपाल, rahul gandhi. जाहिर तौर पे ये माना जा रहा है, सूत्र ये बता रहे हैं कि चारों की ऑफिशियल, अनऑफिशियल, अनौपचारिक, औपचारिक एक बातचीत हुई राजस्थान को लेकर। तो एक ये भी डेवलपमेंट है कि rahul gandhi जहां पदयात्रा कर रहे हैं वहां तक भी राजस्थान के चर्चे, क्योंकि जिस तरह के हालात नजर आ रहे हैं, rahul gandhi को अपडेट भी किया जा रहा है और उनसे सलाह मशवरा किया जा रहा है उनसे।
जी नहीं, लेकिन जो नाम आप बता रहे हैं उसमें से अपडेट कर कौन रहा है? भाई हरीश चौधरी बहुत ज्यादा यहां रहते नहीं, वो या तो पंजाब संभाल रहे थे और पंजाब का परिणाम सब जानते हैं। उसके अलावा दीपेंद्र हुड्डा, उनका सीधा कनेक्शन है नहीं। केसी वेणुगोपाल जो भी ले रहे होंगे malikarjun kharge और ajay maken या मुख्यमंत्री के जरिए ले रहे होंगे, तो क्या वो सही अपडेट वहां तक पहुंच पाएगा अगर राजस्थान को लेकर डिस्कशन हो रहा है?
बिल्कुल देखिए, ये सही और गलत का तो शायद कभी मापदंड नहीं हो सकता,
कहीं एक दावेदारी तो नहीं वहां से भी?
लेकिन ये साफ है कि उनको सब चीज से अवगत ये कराया जा रहा है कि फिलहाल मुख्यमंत्री कहाँ हैं, फिलहाल बैठक जो विधायक है वो एकजुट ऐसे हो गए, ajay maken पहुंच चुके हैं, क्या लगता है, क्या हो सकता है, क्या हो रहा है या क्या होना चाहिए। जब आप ऑफ रिकॉर्ड चर्चा करते हैं rahul gandhi से तो ये तमाम चीजें मानी जा रही है कि हुई है। हम यहाँ बैठे हैं, हमारे सूत्र बता रहे हैं।
अच्छा, आज congress में आज की तारीख में संदेशवाहक ज्यादा है,
देखिए, क्योंकि फैसला लेने वाला तो अभी तक एक ही है, डेमोक्रेसी पार्टी में अलग तरीके से है पर डिक्टेटरशिप अलग तरीके से है, तो इसको डिक्टेटरशिप कहें या थोड़ा सॉफ्ट वर्ड कहना चाहिए, क्योंकि संदेश वाहक ही हुए। ये जो आज ajay maken आ रहे हैं वो संदेश वाहक ही हैं, ये जो malikarjun kharge आ रहे हैं वो संदेश वाहक ही हैं, या तो लेकर जाएंगे या देकर जाएंगे, जैसा आपने कहा कि पर्चा लेकर आ रहे हैं या पर्चा लेकर जाएंगे।
जी
लेकिन इसमें sachin pilot की अहम बात यह है कि आज sachin pilot पिछले 2-3 दिन में जिस बॉडी लैंग्वेज में थे, बहुत कॉन्फिडेंट थे, और उस कॉन्फिडेंस बॉडी लैंग्वेज की वजह से विधायक चौंके भी कि शायद कहीं ऐसा तो नहीं, और कहीं ऐसा तो नहीं कि बीच में जो ये विधायक दल की बैठक का फरमान आना, अब और ज्यादा डाउट है कि बिल्कुल ऐसा ही हो रहा है। sachin pilot के लिए पूरे ये 5 साल आसान नहीं रहे। अपनी ही पार्टी और अपनी नहीं, पिताजी माताजी तमाम जो उस पार्टी के साथ आते आए हैं, पर sachin pilot उस पार्टी में अलग अलग पदों पर रहे हैं, उस पार्टी से उन्होंने विरोध करा जब अपने हक के लिए, अपने लोगों के हक के लिए। ऐसे में वो समय भी उनके लिए आसान नहीं होगा। जब वो वापस आए तो लोगों ने सवाल भी उनसे किए होंगे, उन पर बहुत सारे बैजेस भी लगे होंगे, और अब वो ऐसे मोड पे खड़े हैं जहां पे सरकार केवल 1 साल की है और शायद सरकार 1 साल के आखिरी के 6 महीने तो शायद काम ही बंद हो जाता है। तो इस समय विधायक जरूर अपने अपने ख्यालों में होंगे, लेकिन इस समय sachin pilot के कंधों पर क्या क्या जिम्मेदारी है? पहला, विधायकों को साथ लेकर चलने की, दूसरा, जो एक परसेप्शन है वो परसेप्शन को बदलने की, तीसरा, sachin pilot ना सिर्फ गुर्जर नेता हैं, वो अब 36 कौम के नेता हैं, बड़े नेता हैं, उनका इन्फ्लुएंस है, तो वापस सरकार रिपीट कराने की और आला कमान को ये प्रूव करने की कि मैं भी सरकार अच्छे से चला सकता हूं, सबको साथ लेकर चला सकता हूं। तो sachin pilot के लिए भी डगर आसान नहीं है, वो उन्होंने प्रयास लगातार किया।
जी, लेकिन यहीं से अदिति वो सवाल घूम रहा है चारों तरफ बाहर कि 2023 के लिए अगर सचिन मुख्यमंत्री हुए और जीत गए तो जीत किसकी होगी? ashok gehlot की बतौर अध्यक्ष जीत होगी, जो बार बार कह रहे हैं कि भाई मैं रिपीट कराऊंगा, मैं रिपीट कराऊंगा, और उस तरीके की योजनाएं एग्जीक्यूट कर रहे हैं एक के बाद एक, या sachin pilot की होगी, और दोनों ही इस तरीके से हैं, तो जीत किसकी होगी, ये भी बड़ा क्वेश्चन खड़ा हो रहा है।
बहुत बड़ा क्वेश्चन है और ये बहुत बड़े क्वेश्चन के जो जवाब है वो बहुत बड़ा पॉलिटिकल खड़ा करता है सवाल। पर देखिए क्या होता है, कोई भी जीत और हार मानसिक वो करती है, परसेप्शन बनाती है, ये सब परसेप्शन का खेल है।
जी
जाहिर तौर पे सब यही कहेंगे कि sachin pilot, क्योंकि जो चेहरा होता है उसी चेहरे पे आज नरेंद्र मोदी जहां जहां अब उनके चेहरे पे चुनाव होता है तो ये कहा जाता है कि नरेंद्र मोदी।
जी, ठीक ठीक है अदिति, एक बार परसेप्शन की बात आपने की तो sachin pilot की आवाज के बाहर से हमारे सहयोगी जियाउद्दीन जुड़ चुके हैं, क्योंकि उस सवाल का जवाब तो मुझे लगता है कि दोनों कहेंगे rahul gandhi की जीत है, ना सचिन की ना ashok gehlot की। जियाउद्दीन, सवाल आपसे है, sachin pilot के आवास पर अभी कौन कौन से विधायक मौजूद हैं, वहां की हलचल क्या है, क्या कुछ अपडेट आपके पास?
देखिएगा कि करीब 1 घंटे से ज़्यादा का वक्त sachin pilot को दिल्ली से जयपुर पहुंचे हुए अपने जो सिविल लाइन स्थित 11 नंबर का जो निवास है वहां पे हो चुका है। चूँकि उनके साथ सबसे पहले जो आए थे विधायक मुकेश भाकर थे, फिर उनके पास उसके बाद रामनिवास गांवड़िया और वेद प्रकाश सोलंकी। अब तक 3 विधायक यहाँ पे पहुँच चुके हैं। धीरे धीरे से और विधायकों के आने का भी यहाँ पे सिलसिला जारी है। आप देख सकते हैं कि इस निवास स्थल के बाहर पे बड़ी तादाद के अंदर जो समर्थक हैं, जो पायलट के समर्थक हैं, वो भी जुटने लगे हैं। हलचलें तेज़ हो चुकी हैं। चूँकि अब 3 घंटे ही बचे हैं, 7 बजे विधायक दल की बैठक होना है। ऐसे के अंदर ये 3 घंटे काफ़ी अहम रहने वाले, लेकिन उन सब के बीच जो पायलट के जो समर्थक विधायक थे, या कहा जाए कि जो 20 विधायक थे उनके अंदर से समर्थक जो विधायक थे उसमें से 3 सबसे पहले मुकेश भाकर, रामनिवास गावड़िया और वेद प्रकाश सोलंकी वो अंदर बंगले के अंदर मौजूद हैं। फिलहाल हो सकता है कि औपचारिक बातचीत उनके साथ हो रही हो, लेकिन फिलहाल यही बताया जा रहा है कि 7 बजे ये विधायक दल की बैठक के लिए बंगले से यहाँ से रवाना होंगे और उसके अंदर जाके जो भी आला कमान का फैसला होगा वो मानने को ये तैयार है। जी विजेंद्र।
बिल्कुल जियाउद्दीन, इसके अलावा कुछ मैसेज वहां से कन्वे किया जा रहा है समर्थकों को, अपने समर्थित विधायकों को।
देखिएगा, साफ तौर के ऊपर इस बार ये देखने को मिला है कि पायलट के खेमे के जो समर्थक हैं या ये कहा जाए कि
जियाउद्दीन, आपको रोकना चाहूंगा, हमारे साथ विधायक Girraj Singh Malinga जी जुड़ गए हैं। मलिंगा जी, आपने अभी कहा कि जब प्रवेशक आ रहे हैं तो शांति धारीवाल के आवास पर बैठक का औचित्य क्या है? सर, इसका मतलब क्या है?
मेरा मतलब तो एक है कि जब आला कमान ने तय कर दिया और सुबह महेश जोशी जी ने हमें फोन कर दिया कि शाम को आए के नहीं आपको 7 बजे मुख्यमंत्री निवास पर मीटिंग है, पर्यवेक्षक जी आ रहे हैं, तो हम तो उस हिसाब से नहीं करें।
जी जी
अब जिन्होंने बीच में एक अलग से मीटिंग रख दी, क्या औचित्य है धारीवाल जी का मीटिंग रखने का?
जी,
जब आला कमान ने मीटिंग तय कर दी, आला कमान ने मीटिंग करा दी, तो दूसरी मीटिंग करने का क्या मतलब?
जी,
आप तो congress के अंदर दो फांक कर रहे हैं।
गिरा जी, आपके कई जानकार विधायक होंगे जो मीटिंग से होकर आए होंगे, क्या मैसेज दे रहे हैं वो?
मेरे हिसाब से तो congress को तोड़ना चाहते, दो फांक कर रहे हैं congress के अंदर।
जी,
एक मीटिंग होनी चाहिए जो आला कमान ने तय की है कि हमारी एक मीटिंग है शाम को 7 बजे, तो वहां पर एक मीटिंग रखनी थी, फिर हम लोगों को बुलाना चाहिए था।
जी
धारीवाल जी को अगर कोई मीटिंग रखनी थी तो हमका congress के विधायक नहीं है क्या?
जी जी नहीं, वो तो मिलने जा रहे हैं, कह रहे हैं अनऑफिशियल मीटिंग है, ऑफिशियल मीटिंग नहीं है।
अच्छा, तो मतलब जब विधायकों की मीटिंग है तो कौन सी मीटिंग है? मतलब विधायक नहीं है क्या congress की?
जी सर, क्या मैसेज दे रहे हैं वो, कुछ कह रहे हैं क्या विधायकों को बुलाकर?
वो मीट दो फांक करना चाहते वो congress के अंदर।
जी, और दो में अगुवाई कौन कौन करेगा?
अब अगुवाई कौन करेगा ये तो पता नहीं है, पर ये तो अगुवाई खुद ही कर रही है ना।
जी
इनको क्या जरूरत पड़ी थी दो मीटिंग करने के लिए?
अच्छा, आप किधर रहेंगे? उधर बहुमत रहेगा उधर, या जिधर आप हैं उधर ही रहेंगे?
आला कमान
सर, आला कमान का मतलब rahul gandhi या ashok gehlot?
rahul gandhi है आला कमान भैया, ashok gehlot कहाँ है? वो तो <coughs> धारीवाल जी कहते हैं।
जी
धारीवाल जी कहते हैं कि जो ashok gehlot जी है वही आला कमान है। भैया आला कमान तो rahul gandhi, प्रियंका, सोनिया जी है।
जी सर, लेकिन 4-5 दिन बाद तो आलाकमान ashok gehlot जी हो जाएंगे।
नहीं, ashok gehlot जी आया तो ashok gehlot जी को आला कमान मानेंगे, अभी तो नहीं है।
जी
ashok gehlot जी राजस्थान में आला कमान थे तो हमने आला कमान राजस्थान में माना ashok gehlot जी को।
जी जी। अच्छा सर, धारीवाल के घर के बाहर एक लग्जरी बस खड़ी हुई है, एसी बस खड़ी हुई है, कुछ जानकारी लगी उसमें कौन बैठने वाला है, कौन कौन बैठने वाला है?
जी अब पता नहीं, मुझे तो पता नहीं, नहीं मैं तो रास्ते में आ रहा हूँ, मुझे तो पता नहीं है किसकी बस खड़ी है क्या खड़ी है, पर मैं तो ये कह रहा हूँ या तो हम लोगों को ही बुलाया है, तो हम लोग का congress के विधायक नहीं है क्या?
जी
भाई हम लोग भी तो congress के विधायक हैं,
जी। तो सर नाराजगी इस बात को लेकर है कि आपको बुलाया नहीं है, नाराजगी इस बात को लेकर है कि जब प्रवेशक आए और एक अलग से बैठक है तो ये बैठक बुलाई क्यों?
क्यों बुलाइए? पर हम लोगों को ही बुलाना चाहिए था। हम लोग का कोई विरोध में क्या congress के? हम लोग भी तो congress के साथी हैं,
जी
हम लोग भी congress के साथी हैं, पर धारीवाल जी इतने बड़े आदमी हो गए कि मतलब आला कमान के आदेश से अलग से कर रहे हैं।
जी। तो रात को जो 7 बजे मीटिंग है सर, उसमें शिकायत करेंगे आप इस बात की?
बिल्कुल करेंगे हम इस बात की, क्या अलग अलग मीटिंग कर रहे हैं, क्या मतलब है? या तो ये कह रहे हैं कि नहीं साहब कि हम congress के विधायक नहीं है, आप दो गुट क्यों कर रहे हैं congress के अंदर?
जी। आप ये कह रहे हैं कि खेमेबाजी हो रही है।
और फिर सुभाष गर्ग जी अलग से जाकर इंटरव्यू दे रहे हैं। सुभाष गर्ग कौन होते हैं? सुभाष गर्ग को तो हमारे अंदर के मामले में दखल देने का अधिकार ही नहीं है, वो congress के विधायक नहीं है।
जी
उत्तर प्रदेश में जाकर नहीं तो लोक दल का प्रचार कर रहे हैं और राजस्थान में आकर नहीं वो congress
जी। नहीं, वो तो ये कह रहे हैं सुभाष गर्ग, गिरा जी, सुभाष गर्ग तो ये कह रहे हैं कि अगला मुख्यमंत्री कौन होगा उसको वो समर्थन ही तब देंगे जब वो जयंत से पूछ लेंगे।
तो वो जनता को पूछे ना, पर वो हमारे मामले में दखल कौन दे रहा है? उनको दखल देने का कौन सा अधिकार है?
जी
सुभाष गर्ग के समर्थन से ये क्या फर्क पड़ता है?
गिरा जी, आप राजनीति को बहुत अच्छे तरीके से समझते हैं सर।
किसको जरूरत है? सुभाष गर्ग के समर्थन की congress को जरूरत नहीं है।
जी
congress के पास पर्याप्त बहुमत है, खुद के विधायक हैं।
जी।
सुभाष गर्ग के बहुमत की कोई जरूरत नहीं है congress को।
लेकिन वो तो वर्तमान सरकार में मंत्री हैं सर, जोधपुर के प्रभारी हैं,
मंत्री बना रखा है, मैनेज करके नहीं, लोग मैनेज कर रखा है।
एक एक वोट को मैनेज किया हुआ है।
सुभाष गर्ग को तो बोलने का अधिकार है ही नहीं, इस मीटिंग में जाने का भी अधिकार नहीं है सुभाष गर्ग को।
जी।
सुभाष गर्ग जी उत्तर प्रदेश में जाएंगे नहीं तो उसका लोक दल का प्रचार करते हो, राजस्थान में मंत्री बनकर नहीं बैठे हैं।
जी। लेकिन गिरिराज जी, फिर वही सवाल पर मैं लौटता हूं, धारीवाल जी ने अगर एक बैठक बुलाई है, आपको लग रहा है कि उस बैठक में, क्योंकि काफी वरिष्ठ हैं, 78 साल की उम्र है, जिला अध्यक्ष से लेकर सांसद से लेकर अभी मंत्री हैं, कई बार मंत्री रह चुके हैं, हो सकता है सभी को एक संदेश दे रहे हो कि भाई रात को बैठक है, उसमें हो हल्ला नहीं करना है।
अच्छा, तो फिर हमको कौन बुलाया?
हो सकता है लगता हो कि आप शांत हैं,
आपका है?
उनको विश्वास होगा कि हो सकता है कि आप आलाकमान के साथ ही हैं।
नहीं, हम तो congress पार्टी के साथ हैं,
जी
congress पार्टी के साथ हैं।
Girraj जी, कुछ तो है ऐसा जो आप तक जानकारी और बता नहीं रहे, बताइए ना, शांति धारीवाल के आवास पर क्या चल रहा है?
नहीं नहीं, मुझे नहीं, आपकी कसम, मैं तो रास्ते में आ रहा हूँ, मुझे नहीं पता है कि क्या चल रहा है। पर मैं तो ये कह रहा हूँ, अगर मीटिंग रख रहे हैं धारीवाल जी तो हम लोगों को तो बुलाना चाहिए था। आप कौन सी अलग से मीटिंग रख रहे हैं?
जी
क्या तो वो congress के अंदर तो फांक करना चाहते हैं जब मीटिंग हो।
तो आप धारीवाल जी को फोन करके शिकायत कीजिए कि आप हमें क्यों नहीं बुला रहे हैं।
मैं क्यों करूँ, धारीवाल जी कोई मेरे नेता है?
जी
कोई धारीवाल जी मेरे ऊपर कोई नेता नहीं है कि धारीवाल जी को कोई मैं तो शिकायत करूंगा तो वो।
ठीक है, ठीक है Girraj जी, शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, बातचीत करने के लिए। Girraj Malinga, जिन्होंने मंत्री सुभाष गर्ग पर तीखा हमला बोला और कि जो कांग्रेसी नहीं उसे अंदरूनी मामले में बोलने का कोई हक नहीं है।